आत्मा राम वेदो ग्राम में महादेव सोनार एक सुविख्यात आदमी था वह अपने सायबान में प्राता से संध्या तक अंगीठी के सामने बैठा हुआ, खटखट किया करता था ये लगातार ध्वनी सुनने के लोग इतने अभ्यस्त हो गये थे कि जब किसी कारण से वह बंद हो जाती तो जान पड़ता था कोई चीज गायब हो गई वह नित्य प्रती एक बार प्राता काल अपने तोते का पिंड़ा लिए कोई भजन गाता हुआ, तालाप की ओर जाता था उस धंदले प्रकाश में उसका जरजर शरीर, पोपला मूँ और जुकी हुई कमर देखकर किसी अपरिशित मनुष्ट को उसके पिशाच होने का भ्रहम हो सकता था जो ही लोगों के कानों में अवाज आती सत्त गुरुदत शिवदत दाता लोग समझ आते कि भोर हो गई उसके बोज को हलका करने वाला कोई न था लड़के कहते तब तक दादा जीते हैं हम जीवन का आनंद भोग लें फिर तो यह ढोल गले पड़ेगी ही बिचारे महादेव को कभी कभी निराहार ही रहना पड़ता भोजन के समय उसके घर में साम्मेवाद का ऐसा गगन भेदी निर्गोश होता कि वा भूखा ही उठ जाता और नारियल का हुका पीता हुआ सो जाता उनका व्यावसाइक जीवन और भी अशान्तिकारक था यद्यपिवा अपने काम में निपुर था उसकी खटाई औरों से कहीं ज़्यादा शुद्धिकारक और उसकी रासायनिक क्रियाएं कहीं ज़्यादा कष्ट साध्य थी तथा पी उसे आये दिन शक्की और धैर शून प्राणियों के अपशब्द सुनने पड़ते थे पर महादेव अविच्रित गामभीर से सिर जुकाए सब कुछ सुना करता था जो ही ये कलहा शान्त होता वह अपने तोते की ओर देखकर पुकार उढ़ता सत्त गुरुदत शिवदत दाता इस मंत्र को जबते ही उसके चित को पूर्ण शान्ति प्राप्त हो जाती थी एक दिन संयोग वश किसी लड़के ने पिंजडे का द्वार खोल दिया तोता उड़ गया महादेव ने सिर उठा कर जो पिंजडे की ओर देखा तो उसका कलेजा सन्न से हो गया तोता कहा गया फिर उसने पिंजडे को देखा तोता गायर था महादेव घबडा कर उठा और इधर उधर खपरेलों पर निगाध वड़ाने लगा उसे संसार में कोई वस्तो अगर प्यारी थी तो वह यही तोता था लड़के वालों लड़के नाती पोतों से उसका जी भर गया था लड़कों की चुलबुल से उसके काम में विग्न पड़ता था बेटों से उसे प्रेम न था इसलिए कहीं की वे निकम्मे थे बलकि इसलिए कि उनके कारण वह अपने आनंद दाईक कुलहाडों की नियमित संख्या से वंचित रह जाता था पडोसियों से उसे चिड़ थी इसलिए कि वे अगीठी से आग निकाल ले जाते थे इन समस्त विख्ण बाधाओं से उसके लिए कोई पना थी तो यही तोता था इससे उसे किसी प्रकार का कष्ट न होता था वह अब उस अवस्था में था जब मनुष्य को शान्ति भोग के शिवा और कोई इक्षा नहीं रहती तोता एक खपरेल पर बैठा था महादेव ने पिंजडा उतार लिया और उसे दिखा कर कहने लगा आ आ सत्त गुरुदत शिवदाता लेकिन गाउं और घर के लगके कत्र होकर चिलाने और तालिया बजाने लगे उपर से कवों ने काउं काउं की रट लगाई तोता उड़ा और गाउं से बाहर निकल कर एक पेड़ पर जा बैठा महादेव खाली पिजडा लिये उसके पीछे दोड़ा सो दोड़ा लोगों को उसकी दृति गामिता पर अचमभा हो रहा था मोह की इससे सुन्दर इससे सजीव इससे भाव में कलपना नहीं की जा सकती दोपहर हो गई थी किसान लोग खेतों से चले आ रहे थे उन्हें विनोद का अच्छा अवसर मिला महादेव को छिड़ाने में सभी को मज़ा आता था किसी ने कंकल फेके किसी ने तालियां बजाई तोता फिर उड़ा और वहां से दूर आम के बाग में एक पेड़ की फुनगी पर जा बैढ़ा महादेव फिर खाली पिंजडा लिए मेढ़क की भात युचकता चला बाग में पहुचा तो पैर के तलवों से आग निकल रही थी सिर चक्कर खा रहा था जब जरा सावधान हुआ तो फिर पिंजडा उठा कर कहने लगा सत्त गुरुदत शिवदत दाता तोता फुनगी से उतर कर नीचे की एक डाल पर आ बैठा किन्तो महादेव की ओर सशंक नेत्रों से ताक रहा था महादेव ने समझा डर रहा है वह पिंजडे को छोड़कर आप एक दूसरे पेड़ की आन में छिप गया तोते ने चारो ओर गौर से देखा निशंग हुआ गया उतरा और आकर पिंजडे के उपर बैठेया महादेव कारदे उचलने लगा सत्त गुरुदत शिवदत दाता का मंत्र जबता हुआ धीरे धीरे तोते के समीप आया और लपका की तोते को पकड़ ले किन्तो तोता हाथ ना आया फिर पेड़ पर जा बैठा शाम तक यही हाल रहा तोता कभी इस डाल पर जाता कभी उस डाल पर कभी पिंजडे पर आ बैठता कभी पिंजडे के द्वार पर बैठे अपने दाना पानी की प्यालियों को देखता और फिर उड़ जाता बुढधा अगर मूर्तिमान मोह था तो तोता मूर्तमई माया यहां तक किशाम हो गई माया और मोह का यह संग्राम अंधकार में विलीन हो गया रात हो गई चारो और निवड अंधकार छा गया तोता न जाने पत्ती में कहां छिपा बैठा था महादेव जानता था कि रात को तोता कहीं उड़कर नहीं जा सकता और ना पिंजडे में आ सकता है फिर भी वह उस जगे से हिलने का नाम न लेता था आज उसने दिन भर कुछ नहीं खाया रात के भोजन का समय भी निकल गया पानी की बून्द भी उसके कंठ में न गई लेकिन उसे न भूँख थी न प्यास तोते के बिना उसे अपना जीवन निसार, शुष्क और सूना जान पड़ता था वा दिन रात काम करता था इसलिए कि यह उसकी अंता प्रेणा थी जीवन के और काम इसलिए करता था कि आदत थी इन कामों में उसे अपनी सजीवता का लेश मात्र भी ग्यानना होता था तोता ही वह वस्त थी जो उसे चेतना की याद दिलाता था उसका हाथ से जाना जीव का देह त्याग करना था महादेव दिन भर भूखा प्यासा ठका मांदा रह रह कर जपकिया ले लेता था किन्तु एक छड में फिर चौक कर आखे खोल देता और उस व्रिस्तित अंदकार में उसकी आवाज सुनाई देती सत्त गुरुदत शिवदत दाता आधी रात गुजर गई थी सहसा वा कोई आहट पाकर चौका देखा एक दूसरे व्रिक्ष के नीचे एक धुनला दीपक जल रहा है और कई आदमी बैठे हुए आपस में कुछ बाते कर रहे हैं वे सब चिलम पी रहे थे तमाखु की महक ने उसे अधिर कर दिया उच्च स्वर में बोला सत्त गुरुदत शिवदत दाता और उन आदमीों की ओर चिलम पीने चला गया किन्त जिस प्रकार बंदूक की अवाज सुनते ही हिरन भाग जाते हैं उसी प्रकार उसे आते देख सब के सब उठकर भागे कोई इधर गया कोई उधर महादेव चिलाने लगा ठहरो ठहरो एकायक उसे ध्यान आ गया ये सब चोर हैं वह जारे से चिला उठा चोर चोर पकड़ो पकड़ो चोरो ने पीछे फिर न देखा महादेव दीपक के पास गया तो उसे एक मलसा रखा हुआ मिला जो मोर्चे से काला हो रहा था महादेव का हरिदय उचलने लगा उसने कलसे में हाथ डाला तो मोहरे थी उसने एक मोहरे बाहर निकाली और दीपक में उजाले में देखा हाँ मोहर थी उसने तुरंत कलसा उठा लिया और दीपक बुझा दिया और पेण के नीचे छिपकर बैठा रहा साह से चोर बन गया उसे फिर शंका हुई ऐसा नहो चोर लोट आवे और मुझे अकेला देखकर मोहरे छीन ले उसने कुछ मोहर कमर में बांधी फिर एक सुखी लकड़ी से जमीन की मिट्टी हटा कर कई गढ़े बनाए उसमें उन्हें मोहरों से भर कर मिट्टी से ढख दिया महादेव के अंतरनेत्रों के सामने अब एक दूसरा जगत था चिंताओं और कलपनाओं से परिपूर्ण यद्यपी अभी कोश के हाथ से निकल जाने का भै था पर अभिलाशाओं ने अपना काम शुरू कर दिया एक पक्का मकान बन गया सराफे की एक भारी दुकान खुल गई निज सम्बंधियों से फिर नाता जुड गया विलाश की सामग्रिया एकत्रित हो गई तब तीर्थी आतरा करने चले और वहां से लोट कर बड़े समाहरों में यग्य ब्रह्म भोज हुआ इसके पश्चात एक शिवाले और कुवा बन गया एक बाग भी लग गया और वहां नित्यप्रतिकता पुरान सुनने लगा साधु संतों का आदर सत्कार होने लगा भागा हुआ चला गया जान पड़ता था उसके पैरों में पर लग गये हैं चिंता शान्त हो गई इन्हीं कल्पनाओं में रात व्यतीत हो गई उशा का आगवन हुआ हवा जागी चिडिया गाने लगी सहसा महादेव के कानों में आवाज आई सत्त गुरुदत शिवदत दाता राम के चरण में चित्त लागा यह गोल सदेव महादेव की जीवा पर रहता था दिन में सहस्रों ही बार ये शब्द उसके मूँ से निकलते थे पर उनका धारमिक भाव कभी भी उसके अंताकरण को सपर्ष न करता था जैसे किसी बाजे से राग निकलता है उसी प्रकार उसके मूँ से यह बोल निकलता था निरर्थक और प्रभाव शून ने तब उसका हड़े रूपी व्रक्ष पत्र पल्लव विहीन था यह निर्मल वायू उसे गुंजरित न कर सकती थी पर अब उस व्रक्ष में कोपलें और शाखाएं निकलाई थी इन वायू प्रभाव से जूम उठा गुंजित हो गया अरुनोदोय का समय था प्रकरती एक अनुराग में प्रकाश में डूबी हुई थी उसी समय तो था पैरों के जोड़े हुए उची डाल से उतरा जैसे आकाश से कोई तारा तूटे और आकर पिंजडे में बैठ गया महादेव प्रफुलित हो कर दोड़ा और पिंजडे को उठा कर बोला आओ आत्मा राम तुमने कश्ट तो बहुत दिया पर मेरा जीवन भी सफल कर दिया अब तुम्हें चांदी के पिंजडे में रखूंगा और सोने से मढ़ दूंगा उसके रोम रोम के परमात्मा के गुण अनुवात की ध्वरी निकलने लही प्रभू तुम कितने दयावान हो ये तुम्हारा आसीम वातसल्य है नहीं तो मुझ पापी पतित प्राणी कब इस कृपा के योग था इस पवित्र भावों से आत्मा भिवल हो गई वह अनुरक्त होकर कह उठा सत्त गुरुदत शिवदत दाता राम के चरण में चित लागा उसने एक हाथ में पिंड़ा लटकाया बगल में कलसा दवाया और घर चला महादेव घर पहुँचा तो अभी कुछ अंधेरा था रास्ते में एक कुत्ते के सिवा और किसी से भेंट ना हुई और कुत्ते को मोहरों से विशेश प्रेम नहीं होता उसने कलसे को एक नान में छिपा दिया और कोईले से अच्छी तरह ढग कर अपनी कोठरी में रखाया जब दिन निकल आया तो वह सीधे पुरोहित के घर पहुचा पुरोहित पूजा कर बैठे सोच रहे थे कल ही मुकदमे की पेशी है और अभी तक हास में कोडी भी नहीं यजमानों में कोई सांस भी लेता इतने में महादेव ने पालागन की पंडित जी ने मुँँ फेर लिया ये अमंगल मूर्ति कहां से आ पहुची मालूम नहीं डाना भी मैसर होगा या नहीं रुस्ठ होकर पुछा है क्या है जी क्या कहते हो जानते नहीं हम इस समय पूजा कर रहे हैं महादेव ने कहा महाराज आज मेरे यहां सत्न नरायन की कथा है पुरोहिज जी विस्मित हो गए कानों पर विश्वास ना हुआ महादेव के घर कथा का होना उतना ही आसाधारन घटना थी जितनी अपने घर से किसी भिखारी के लिए भीख निकालना पूछा आज क्या है महादेव बोला कुछ नहीं ऐसे इक्षा होई कि आज भगवान की कथा सुननू प्रभात ही से तैयारी होने लगी वेदो के निकटवर्ती गाओं में सुपारी फिरी कथा के उपरांध भोज का भी नेवता था जो सुनता आश्चरे करता आज रेत में दूब कैसे जमी संध्या समय जब सब लोग जमा हो और पंडी जी अपने सिहासन पर विराजमान हुए तो महादेव खड़ा होकर उच्च स्वर में बोला भाईयों मेरी सारी उम्र छल कपट में कट गई मैंने न जाने कितने आदमियों को दगा दी कितने खरे को खोटा किया पर अब भगवान ने मुझ पर दया की है वहाँ मेरे मुह की कालिक को मिटाना चाहते है मैं आप सब भाईयों से लगकार कर कहता हूँ कि जिसका मेरे जिम में जो कुछ निकलता हो जिसकी जमा मैंने मार ली हो जिसके चोखे माल का खोटा कर दिया हो वो आकर अपनी एक एक कोड़ी चुका ले अगर कोई यहां ना आ सका हो तो आप लोग उससे जाकर कह दीजिए कल से एक महने तक जब जी चाहे आए और अपना हिसाब चुकता कर ले गवाही साखी का काम नहीं सब लोग सरनाटे में आ गए कोई मारमिक भाव से सिरहिला कर बोला हम कहते न थे किसी ने अविश्वास से कहा क्या खाकर भरेगा हजारों का टोटल हो जाएगा एक ठाकुर ने ठठोली की और जो लोग सुर्धाम चले गए महादेव ने उतर दिया उसके घर वाले तो होंगे किन्तु इस समय लोगों को वसूली की इतनी इक्षाना थी जितनी यह जानने की कि इसे इतना धन मिल कहां से गया किसी को महादेव के पास आने का साहस ना हुआ दिहात के आदमी थे गड़े मुर्देव खाड़ना क्या जाने फिर प्राया लोगों को याद भी न था कि उन्हें महादेव से क्या पाना है और ऐसे पवित्र अवसर पर भूल चुक हो जाने का भै उनका मूबंद किये हुए था सबसे बड़ी बात यहा थी कि महादेव की साधुता ने उन्हें वशिभूत कर लिया था अचानक पुरोहिद जी बोले तुम्हें याद है मैंने एक कंठा बनाने के लिए सोना दिया था तुमने कई मासे तौल में उड़ा दिये थे महादेव हाँ याद है आपका कितना नुकसान हुआ होगा पुरोहिद पचास रुपए से कम न होगा महादेव ने कमर से दो मोहरे निकाली और पुरोहिद जी के सामने रग दी पुरोहिद जी की लोलुपता पर ठिकाएं होने लगी यहाँ बेमानी है बहुत हो तो दो चार रुपए का नुकसान हुआ होगा बिचारे से पचास रुपए एट लिए नारायन का भी डर नहीं बनने को पंडित पर नियत ऐसी खराब राम राम लोगों को महादेव पर एक शद्धासी हो गई एक घंटा बीद गया पर उन सहसो मनुष्यों में से एक भी खड़ा ना हुआ तब महादेव ने फिर कहा मालूम होता है आप लोग अपना अपना हिसाब भूल गए है इसलिए आज कथा होने दीजिए मैं एक महिने तक आपकी रहा देखूंगा इसके पीछे तीर थियात्रा करने चला जाऊंगा आप सब भायों से मेरी बिंती है कि आप मेरा उद्धार करें एक महिने तक महादेव लेंदारों की राह देखता रहा रात को चोरों के भैसे नीद ना आती अव्वा कोई काम न करता शराप का चसका भी छूटा साध हु अभ्यागत जो द्वार पर आ जाते उनका यथा योग्य सतकार करता दूर दूर उसका सुयश फैल गया यहां तक की महिना पूरा हो गया और एक आदमी भी हिसाब लेने न आया अब महादेव को ग्यान हुआ कि संसार में कितना धर्म कितना सद वेवहार है अब उसे मालुम हुआ कि संसार बुरों के लिए बुरा है और अच्छों के लिए अच्छा इस घटना को हुए पचास वर्ष बीच चुके हैं आप वेदो जाइए तो दूर ही से एक सुनहला कलस दिखाई देता है वह ठाकुर द्वारे का कलस है उससे मिला हुआ एक पक्का तालाब है जिसमें खुब कमल खिले रहते हैं उसकी मशलियां कोई नहीं पकड़ता तालाब के किनारे एक विशाल समाधी है यही आत्मा राम का स्मृति चिन है उसके संबंद में विभिन के मदंतियां प्रचलिद है कोई कहता है वह रत्न जटित पिंजडा स्वर्ग को चला गया कोई कहता वह सत्त गुरुदत कहता हुआ अंतर ध्यान हो गया पर यथार्थ यह है कि उस पक्षी रूप चंद्र को किसी बिल्ली रूपी राहु ने ग्रास लिया लोग कहते हैं आधी रात को अभी तक तलाब के किनारे आवा जाती है सत्त गुरुदत शिवदत दाता राम के चरण में चित लागा महादेव के विशे में भी कितनी ही जन्शुतियां है उनमें सबसे मान ये है कि आत्मा राम के समाधिस्त होने के बाद वह नई सन्यासियों के साथ हिमाले चला गया और वहां से लोट करना आया उसका नाम आत्मा राम प्रसिद्ध हो गया